JAN-JAN की आवाज़ GN bharat में आपका बहुत ही स्वागत है और मैं शिखा श्रेया राजभवन के समीप मौजूद हूँ। और यहाँ पर हमने आपको पहले भी दिखाया था कि यहाँ पे शिक्षक कई सारे कॉलेजेस और स्कूल्स में नहीं है, जिसको लेकर यहाँ पे धरना प्रदर्शन चल रहा है। और इसको लेकर जब वो जगन्नाथ महतो पास गए थे तो उन्होंने पूछा था कि ये पॉलिटिकल साइंस क्या होता है। ये खबर GN bharat में चली थी। आज हम फिर यहीं पे मौजूद है क्योंकि यहाँ पे कई ऐसे लोग हैं, छात्र हैं जो शिक्षक की नियुक्ति नहीं होने पर यहाँ पर बैठे हुए हैं और कई लोग मार्च करने के लिए भी गए थे, लेकिन मार्च से लौटते समय उनके पैर इतने ज़्यादा ये हो गए, डिसएडवांटेज, इतने प्रॉब्लम में, मतलब प्रॉब्लम में एक्चुअली वो फंस गए। कई लोग यहाँ पे आते ही बेहोश हो गए, इस वजह से उनको हॉस्पिटलाइज भी करना पड़ा। क्या पूरा मामला है, हम जानने की कोशिश करेंगे। आप लोग इधर जरा सामने आइएगा, आप लोग अपना परिचय पहले दीजिए।
जी, मेरा नाम ऐश्वर्य कुमार रंजन है और मैं एम ए बी एड हूँ, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स से।
अच्छा, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स से आप ग्रेजुएट हैं और बीएड भी है आप, तो उसके बाद आपको तो जी हाँ, उसके बाद तो आपको तो किसी अच्छे संस्थान में पढ़ाते रहना चाहिए।
जी, मास्टर का डिग्री।
आप राजभवन में क्या कर रहे हैं?
जी, ये आपका सवाल अच्छा है, लेकिन हमको अगर मौका ही नहीं दिया जाएगा बैठने के लिए या पढ़ाने के लिए तो हम कैसे पढ़ाएंगे? अगर हम लोग को मौका नहीं देना था तो एमए और बीएड करवाने के लिए सरकार क्यों हम लोग को मतलब वो कोर्स ही बंद कर देना था। हम लोग किए, वो सब्जेक्ट लिए, हमारे नज़र में वो बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है राजनीति विज्ञान, लेकिन उसका सरकार के नज़र में कोई औचित्य ही नहीं है, कोई मूल्य ही नहीं है। यही समझ के आज तक हमारे प्लस टू विद्यालय में झारखंड राज्य अलग होने के बाद भी आज तक पॉलिटिकल साइंस, समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र और कंप्यूटर साइंस, जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा, उर्दू और मनोविज्ञान जैसे महत्वपूर्ण विषय जिनके बच्चे लगभग वर्तमान समय में चार से पाँच लाख हैं, और उसके शिक्षक की बहाली विगत बाईस वर्षों में झारखंड राज्य का गठन होने के बाद उनका पद का सृजन ही नहीं किया गया। ऐसा दुर्भाग्य है हमारे राज्य के लिए, शिक्षा व्यवस्था के लिए। आपको पता है कि शिक्षा ही राज्य निर्माण कर सकता है, शिक्षा के बिना आप राज्य का सुचारू रूप से या अस्तित्व को नहीं बचा सकते हैं। तो राज्य सरकार जो है यहाँ के या शिक्षा मंत्री है, उनका साफ साफ मंशा यही है कि यहाँ के लोग हैं सो संविधान को नहीं जाने, अपने अधिकार को नहीं जाने, अपने नैतिक कर्तव्य को नहीं जाने, ये सब चीज़ से उनको वंचित कर दिया जाए। टीचर ही नहीं रहेगा तो वो अपने अधिकार के बारे में जानेंगे नहीं तो हमसे सवाल कैसे करेंगे।
अभी आप लोगों ने कुछ मार्च भी किया था, किन्हीं का हालत भी खराब हो गया था, क्या था मसला?
जी, हम लोग शिक्षा मंत्री की वार्ता के बाद उनके जवाब से असंतुष्ट होकर चतरा कॉलेज चतरा से लेके हजारीबाग, रामगढ़ होते हुए रांची लगभग एक सौ पचासी किलोमीटर का यात्रा किए हैं।
ओके।
ठीक है, उस दौरान पे जो भी पैदल एक सौ पचासी किलोमीटर बारह जुलाई से हमारा यात्रा शुरू हुआ था, सोलह जुलाई को हम लोग रांची में पहुँचे। बहुत से ऐसे हमारे साथी हैं, लगभग बारह तेरह, जिनके पैर पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए हैं और हमारे कुछ अभ्यर्थी हैं, जो महिलाएं भी हैं और छात्राएं हैं, उन लोगों ने भी बढ़ चढ़ के रैली में पैदल चले हैं, हम लोग का सहयोग किए हैं, हस्ताक्षर अभियान भी किए हैं। और उस दौरान एक हमारे दीदी हैं राजवंती राजवंती कुमारी, वो समाजशास्त्र के हैं, वो आए यहाँ पे, जैसे ही धरना स्थल पहुँचे वो अचेत हो गए, उनका थोड़ा ज़्यादा ही सीरियस हो गया। हम लोग का तुरंत उनको लेके दिखाना पड़ा हॉस्पिटल में। और
एक बात बताइए, झारखंड में जो शिक्षा का स्थिति अभी जेपीएससी ले लीजिए, जेएसएससी लीजिए, अभी पेपर लीक घोटाला भी सामने आया है, इस चीज़ को लेकर, ये पूरे प्रकरण को लेकर आपने जगन्नाथ महतो जी से बात करने की कोशिश की, उन्होंने क्या कुछ कहा तो डिटेल में बताइए।
उनको ये सब मतलब ही नहीं है इन सब से, समझे ना। वो सिर्फ नाम के शिक्षा मंत्री हैं। अगर ओरिजिनल में शिक्षा मंत्री बन के अगर उस शिक्षा के क्षेत्र में इन जैसे महत्वपूर्ण कार्यों को अगर नहीं करते हैं, उनके शिक्षा मंत्री रहते हुए जेपीएससी का फॉर्म ले, एग्जामिनेशन का क्वेश्चन लीक हो जाना या उसमें धांधली होना, पैसे का लेन देन होना, ये सब न्यूज़ के चैनल से हम लोग को
आप ये कह रहे हैं कि वो शिक्षा मंत्री जैसे है ही नहीं, ऐसा क्यों कह रहे हैं आप?
ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि देखिए, शिक्षा मंत्री रह के आप शिक्षा के अपना जो क्षेत्र है उस पर आप विकास नहीं कर रहे हैं। आपको समझाने के बावजूद भी आप उस पर नहीं ध्यान दे रहे हैं। हमारा हाई कोर्ट का आदेश है, जो हम लोग जीते हुए हैं, हाई कोर्ट से आदेश दिया गया है कि छः महीना के अंदर आप इसका एक टीम गठित करके इन विषयों की अनुशंसा कीजिए और पद सृजन करके आवश्यकता अनुसार नियुक्ति कीजिए। आज पाँच साल बीत गए हैं, आप लोग कहाँ पे हैं? आपका क्या मंशा है?
तो शिक्षा मंत्री कर क्या रहे हैं फिर?
आप वही तो सवाल है हम लोग का, आप कर क्या रहे हैं? आप बच्चों के भविष्य के साथ खेल रहे हैं, साफ साफ मंशा वही है। आप हाँ, बस वही शौक है, फॉर्चूनर चाहिए और नया नया बंगला चाहिए, नया सोफा चाहिए नया, और वर्किंग कर वर्कआउट करने के लिए साइकिल भी नया चाहिए।
इन सबका फॉर्च्यूनर तो आ चुका है।
अभी वर्तमान में पता हुआ है कि अब विधानसभा में सभी विधायक लोग को साइकिल मिला और साइकिल को चला के नहीं गया, फॉर्चूनर के डिक्की में डाल के लेके गया है। तो ये अपने सिर्फ स्वा, अपने स्वार्थ के लिए इन लोग है चुनाव जीत के मंत्री बनते हैं। जनता जाए भाड़ में, किसी को कोई मतलब नहीं। आप यहाँ का जनता जैसे शोषण करते आ रहे हैं पूर्व पूर्व से ही जब से, लेकिन जनता के भलाई के बारे में सोचने वाला कोई नहीं है।
चलिए, हमारे साथ एक और शख्स मौजूद है जो काफ़ी निराश है शिक्षा स्थिति से, और जेएसएससी में जो घोटाला हुआ था इन्होंने भी एग्जाम दिया था और इन्होंने भी बताया कि इतने मेहनत के बाद एग्जाम देने के बावजूद भी पेपर लीक हो जाता है और हम युवाओं की पूरी जवानी, जैसा हमने आपको पहले ही कहा था कि एक सरकारी कॉम्पिटिशन को तैयार करने में पूरी जवानी लग जाती है, क्या ये गलत तो होगा कहना?
बिल्कुल, ये जो वर्तमान परिस्थिति है झारखंड, झारखंड संघर्षों का धरती रहा है। हमारे झारखंड में अगर सबसे ज़्यादा अगर कोई संघर्ष हुआ है तो झारखंड को ये अलग कराने में हुआ है। चाहे अगर ये अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना हो तो झारखंड के लोगों ने तीर के माध्यम से लोगों को, अंग्रेज को एकदम पानी पिलाने का काम किया है। लेकिन आज हमारा जो पूर्वज जो तो करके चले गए, लेकिन आज फल कौन खा रहे हैं? फल कौन खा रहे हैं? फल खा रहे हैं मुख्यमंत्री जी, बीएमडब्ल्यू कार। अभी उनको बीएमडब्ल्यू कार से भी मन भर गया था, उन्होंने अब नहीं नहीं, ई, ई, ई ऑडी, हाँ, ऑडी का डिमांड किया।
ऑडी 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 हाँ।
तो वो सोचे कि अरे यार मैं तो इतना सुविधा ले लिया कि हमारे मित्रगण जो बारह मित्र जो मंत्रिमंडल है उनको क्या मिलेगा।
तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि जितने कैबिनेट मिनिस्टर है वो बेस्ट फ्रेंड है आपस में।
हाँ, they all are best friend to each other, okay. और वो जो है अपने मित्र के लिए पाँच पाँच करोड़ का आलीशान बिल्डिंग बना दिए। मेहनत कमाएंगे हम लोग, पसीना गारेंगे हम लोग, फायदा करेंगे लोग। उन्होंने बोला कि यार बिल्डिंग में मत रहो, अब तुमको फॉर्चूनर कार भी देंगे। फॉर्चूनर कार भी मिला। तीन साल लग गए झारखंड में नियोजन नीति। अब, अब, अब उनके पास क्या सवाल था, उन्होंने बोलते थे हम रघुबर दास के पाप नहीं ढोएंगे। हाँ, उनका जो सारा नियुक्तियां कैंसिल रद्द कर दिए। उनके जो शिक्षक में बहाली, अभी जो शिक्षक का जो केस चल रहा है तेरह ग्यारह के मामला में, अरे हर चीज़ का समाधान है ना, हर चीज़ का समाधान है ना, लेकिन समाधान किनके पास रहेगा? वो बुद्धिजीवी लोगों के पास। ये बुद्धिजीवी है ही नहीं, किसी स्तर से नहीं लगते हैं। ये संविधान में जो अधिकार मिला है ये कुछ अंधभक्त लोगों के चलते ही वो जगह पहुंच जाते हैं और लोगों के कितने को छात्रों को जीवन बर्बाद कर चुके हैं। अभी जो नियोजन नीति बना टेन, टेन ट्वेल्थ को लेकर सारा बहाली रद्द होने वाला है। सुप्रीम कोर्ट, अरे हाई कोर्ट चुनौती दे रहा है और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी पच्चीस लाख, पचास लाख रुपया दे के वकील को बुलाते हैं, मुकुल रोहतगी को, और बोलते हैं कि हमारे पास खजाना खाली है। खजाना खाली है तो आप केस लड़ने के लिए क्यों दिए?
कितना पैसा दे रहे?
करीब प-, प-, पच्चीस लाख रुपया एक डेट को मिलता है एक वकील को, सिर्फ टेन ट्वेल्व को साबित करने के लिए कि I am right now.
तो ये जो घोटाला हुआ है जेएसएससी में, इस पर आप क्या कहेंगे? आपने भी चूंकि एग्जाम दिया था, इतने मेहनत से ये घोटाला हो गया और इस तरह की चीज़ें, कैसे आप लोगों के मानसिकता पे इफेक्ट पड़ता है घर परिवार में ऐसा होता है?
हम तो बोलेंगे कि मुख्यमंत्री जी लोग मात्र एक सप्ताह हमारे साथ सेल्फ स्टडी करके देखो, उनके मंत्रिमंडल लोग अगर पानी नहीं मुंह से निकल गया ना, पसीना नहीं छूटने लगे ना, लोग सुबह उठो, प्रार्थना करो, दिन भर स्टडी करो, खाना बनाओ, माँ बाप से पैसा मंगाओ, किसी का बाप सब्जी बेच रहा है, किसी का माँ स-, बकरी चला रही है, मम्मी पैसा भेज दो। अब हम लोग संघर्ष करते हैं, बोलता है बेटा रिजल्ट, तो रिजल्ट कहाँ मम्मी सब तो अब, अब वहाँ से अगर हम मेरिट में आ भी गए, अभी पंचायत सचिव अभ्यर्थी का देखिए, झारखंड में कौन सुख है? कोई सुख में नहीं है। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आवे, सिर्फ अपना एहसान मंद, अपना जो अपना पेट भरना। कोई भी मुख्यमंत्री देखिए, अब अभी कोई भी मुख्यमंत्री अगर पद से हटता है तो उसको चालीस बॉडीगार्ड मिलता है, एक विधायक हटता है उसको पेंशन मिलता है। हम लोग को क्या मिलता है? कुछ नहीं मिलता है। हम लोग को हमारे इस संविधान में कुछ बदलाव लाना होगा।
आपके परिवार में माता पिता क्या करते हैं?
मेरे, मेरे पिताजी किसान हैं, खेती बाड़ी करते हैं, साग सब्जी बेच के हमारे भरण पोषण किए। उन्होंने छः साल मुझे स्ट्रगल करवाए, उसके बाद भी हम तैयारी कर रहे हैं झारखंड सचिवालय का, जेई का भी एग्जाम दिए, पूरा खुले में चोरी चोर, चोरी चल रहा है। अब मैं विधि विभाग और मैं कम ए, क्या बोलते हैं हमारे जो माननीय मंत्री जी हैं रामेश्वर उरांव जी से, मैं उनके सामने हाथ जोड़ के नमन किया था, मिथिलेश ठाकुर के सामने मैं हाथ जोड़ के नमन किया था कि सर आप जो नियोजन नीति बनाए हैं ये स्पष्ट रूप से गलत है और यहाँ के छात्र फिर भुक्तभोगी होंगे। तो मंत्रिमंडल है ना, वो हमको उनके सामने मेरी क्या औकात है, कोई हैसियत नहीं है। तो हम, हम तमाम झारखंड वासियों को बोलना चाहते हैं कि अभी जो झारखंड है हमारा आने वाला पीढ़ी हमको गाली देगी। क्यों? कि हम अपने कि, क्योंकि अपने हक और अधिकार के लिए हम नहीं लड़े। मैं साठ दिन आंदोलन किया जेपीएससी में और आप लोग का भी अहम भूमिका रहा।
मतलब ये जो छात्र है, जो भविष्य देश का, ये जनरली आंदोलन करने के लिए तैयार कर रहे हैं क्या?
बिल्कुल बिल्कुल, झारखंड में आंदोलन आंदोलन से ही सब कुछ मिलता है, लास्ट में कुछ नहीं मिलता है। लास्ट में बच्चे लोग निराश होकर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। हम बोलते हैं कि संविधान में सबकी सुख सुविधा दी गई है, मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, राज्यपाल हो, जितना भी आईएएस आईपीएस पदाधिकारी हो, सबको सुविधा दी जाती है। लेकिन अभी हम एक मतलब आज एक बात हम दिल खोल के बोलना चाहते हैं, इसके लिए मुझे सरकार सजा भी देगी तो हम भी हमको कोई दिक्कत नहीं है। हमारे उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय में छात्रों का क्यों जो केस चलता है वो पाँच साल क्यों चलता है? आप एक मंत्रिमंडल का केस चलता है वो नॉर्मल वे में तुरंत हो जाता है। हम तमाम हमारे जितने भी उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हैं, जो जज हैं, आप लोग अपना बेटा भतीजा समान मान के हम लोग को न्याय जल्दी से जल्दी देने का प्रयास करिए। क्योंकि ये झारखंड संघर्षों का धरती रहा है, लोग यहाँ अपना कितने परिवार खोए हैं। हमारे ताना भगत में आंदोलन हो गया, बिरसा जी हो गए, तमाम ऐसे कितने तो गर्दन कटा दिए। और
ऐसा कभी हुआ है कोई छात्रों ने एकदम तंग आके सुसाइड तक करने का फैसला लिया, ऐसा कुछ हुआ है केस?
कितने छात्र सुसाइड कर रहे हैं। पंचायत सचिव के छात्र देखिए तो, पंचायत सचिव के छात्र देखिए, जेपीएससी के छात्र देखिए। एक जेपीएससी की तैयारी करने में इंसान तीन साल अपना मेहनत गंवा देता है। यहाँ क्वेश्चन लीक मामला है तब वो, यहाँ तो फेल को पास कर दिया जाता है, फिर पास को फेल किया जाता है। इतना जेपीएससी में जो डुगी ड्रामा हुआ,
आपको लगता है ऐसे अधिकारी जो है जिनसे ब्लंडर मिस्टेक हो रहा है उनके साथ कैसा सलूक होना चाहिए आपके हिसाब से?
उन लोगों को सलूक होना चाहिए कि उन लोग को रोड पे उतार के और जनता के बीच में जवाब देना चाहिए कि आप ये सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। आप जब संविधान के, जब हमारे कोई भी मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री आते हैं, चाहे राष्ट्रपति आते हैं, मैं संविधान का शपथ लेके कसम खाता हूं कि हमारे राज्य के सभी जनता को कोई किसी तरह से हम लोग दुख नहीं पहुंचाएंगे। आज देखिए हमारे मुख्यमंत्री जी अढ़ाई साल से एकदम कसम खा के हैं और सारा चीज़ झूठा में झूठा वादा करके नियोजन नीति गलत बना के छात्रों को, जनता को मूर्ख बना के राज कर रहे हैं। अब लेकिन कब तक चलेगा ये, कब तक चलेगा?
तो आपने साफ तौर पर यहाँ पे छात्रों को सुना और हमने आपको दिखाया कि कैसे बीएड किए हुए, पॉलिटिकल साइंस में ऑनर्स किए हुए जो छात्र है वो यहाँ बैठे हुए धरना में, ये वो छात्र हैं जिनको कॉलेज, यूनिवर्सिटी और स्कूल में पढ़ानी चाहिए। आ, एक पूरी जवानी लगा दिया इन लोगों ने जेएसएससी, जेपीएससी सचिवालय का तैयारी करने में, लेकिन जब तैयारी करते हैं तो पता चलता है कि क्वेश्चन पेपर ही लीक है। ये बहुत ब्लंडर से भी ब्लंडर मिस्टेक, इसको ये मिस्टेक नहीं है, असल में ये एक तरह से कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि आ, कई बच्चे जो होते हैं वो सुसाइड तक कर लेते हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा क्राइम है। इस पर तो न्यायालय को और सरकार को वाकई में बहुत ही सीरियसली संज्ञान लेने की ज़रूरत है और कोई बड़ी कुछ अच्छा पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है और उसको अमल करने की ज़रूरत है ताकि दोबारा ऐसी गलती कभी ना हो। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए GN bharat. मैं शिखा श्रेया, धन्यवाद।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।